नमस्कार दोस्तों, एक बार पुनः आप सभी का स्वागत है दर्पण सिविल सर्विस के यूट्यूब चैनल में। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज चल रही है, तो आज हमारी टेस्ट सीरीज़ का जो टॉपिक है यूनिट नाइन का साइबर सिक्योरिटी और ई गवर्नेंस, जिसके तहत हम 25 क्वेश्चंस जो है ऐप और टेलीग्राम चैनल में अपलोड किए थे, उसका डिस्कशन जो यूट्यूब के माध्यम से आपको प्रोवाइड कराएंगे। तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं हमारा अपना डिस्कशन। तो क्वेश्चन नंबर पहला है, निम्नलिखित में से कौन साइबर हमले के रूप में शामिल नहीं है? तो इंटरप्शन यानी कि व्यवधान, इंटरसेप्शन यानी कि अवरोधन और मॉडिफिकेशन यानी कि संशोधन। तो ये तीनों ही जो है साइबर हमले के रूप में जो है शामिल है। तीनों ही जो है यहाँ पे हमारे उपरोक्त सभी कथन जो है हमारा सही हो जाता है। इसकी व्याख्या देखते हैं। साइबर हमले के निम्न रूप हो सकते हैं, इंटरप्शन, इंटरसेप्शन, मॉडिफिकेशन या संरचना, है ना। तो इस प्रकार से हमारे उपरोक्त सभी जो है हमारा सही हो जाता है। अगला चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू में, साइबर बुलिंग को साइबर अपराध के रूप कौन से प्रकारों में शामिल किया जा सकता है? जो साइबर बुलिंग है उसको जो है सामाजिक साइबर अपराध में हम शामिल कर सकते हैं। किसमें कर सकते हैं? सामाजिक साइबर अपराध, जो सामाजिक अपराध होता है साइबर का एक रूप होता है, उसमें हम कर सकते हैं। देखो साइबर अपराध को हम तीन तरीके से डिफाइन कर सकते हैं, तो सामाजिक हो गया, आर्थिक हो गया और तकनीकी हो गया। तो इसमें सामाजिक अपराध में हम साइबर साइबर बुलिंग को शामिल कर सकते हैं। तो इसकी व्याख्या देखते हैं। साइबर बुलिंग जो है इंटरनेट और संबंधित तरीकों का उपयोग है लोगों को नुकसान पहुंचाने के लिए किया जाना जो है साइबर बुलिंग कहलाता है ना। इंटरनेट सेवा और वेब पेज जैसी मोबाइल तकनीक का उपयोग तथा एसएमएस टेक्स्ट मैसेजिंग का उपयोग दूसरे व्यक्ति को हानि पहुंचाने का उद्देश्य करना जो है बुलिंग कहलाता है, साइबर बुलिंग कहलाता है। तो हमारा सही ऑप्शन होता है सामाजिक अपराध। अगला चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, किस प्रकार के साइबर अपराध को युद्ध का पांचवा क्षेत्र माना जाता है? तो किस प्रकार के साइबर वॉरफेयर को हम युद्ध का पांचवा क्षेत्र मान सकते हैं? और पहले कौन से क्षेत्र हैं युद्ध के? जैसे हो गया अपना थल युद्ध है ना, जल सेना, वायु युद्ध, अंतरिक्ष युद्ध। तो इस प्रकार से हमारा पांचवा क्षेत्र जो है सा, साइबर वारफेयर है ना। साइबर वारफेयर क्या होता है? किसी राष्ट्र द्वारा दूसरे राष्ट्र के कंप्यूटर नेटवर्क में घुसकर गुप्त व संवेदनशील डेटा को जो चुराना जो रहता है, नष्ट करना, नेटवर्क संचार को बाधित करना जो है साइबर अपराध या साइबर वॉरफेयर कहलाता है। ठीक है, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर में, इंटरनेट पर किसी व्यक्ति के लिए लिखे गए अपशब्द को किस प्रकार से स, के साइबर अपराध में शामिल किया जाएगा? तो यह फ्लैम कहलाता है। क्या कहलाता है? फ्लैम कहलाता है। इस प्रकार का जो शब्दावली हम यूज़ करते हैं किसी व्यक्ति के लिए अपशब्द यूज़ करते हैं तो उसको फ्लैमिंग कहते हैं। ठीक है, अगला चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में, पायरेसी क्या है? पायरेसी एक जो है मूल उत्पाद की नकल करना है ना, एक मूल उत्पाद या ओरिजिनल प्रति की नकल करना, उसको पायरेसी कहा जाता है। पायरेसी की परिभाषा देखते हैं कि पायरेसी मूल उत्पाद या प्रति की नकल उतारकर उसकी प्रतिलिपि को कालाबाजारी के माध्यम से बाजार में बेचने को जो कहते हैं पायरेसी कहा जाता है। ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी हमारा सही होता है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स में, कोई कंप्यूटर वायरस से प्रभावित है या नहीं, इसे निम्नलिखित लक्षणों से पहचाना जा सकता है। तो कंप्यूटर स्वतः ही रिबूट हो जाता है, वेब ब्राउजर असामान्य या गलत होम पेज खोल देता है, एकदम सही बात है। अक्सर ऐसा होता है कि कंप्यूटर स्वतः ही रिबूट होने लगता है, हम जिस वेब पेज पे जाना चाहते हैं गलत होम पेज खुल जाता है, है ना। वायरस कंप्यूटर की गति को धीमा कर देता है, हमारा कंप्यूटर जो है धीमा काम करने लगता है, तो ये भी सही है। कंप्यूटर बार बार हैंग होने लगता है, यहाँ उपरोक्त सभी कथन हमारे सही हो जाते हैं, है ना। तो डी ऑप्शन उपरोक्त सभी कथन हमारे सही हो जाते हैं। अगला चलते हैं, वायरस का पूरा नाम क्या है, है ना, पूरा रूप क्या है वायरस का। तो वायरस को जो बोलते हैं vital information resource under siege कहा जाता है। इसका वायरस का फुल फॉर्म है, ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाता है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट में, नेटवर्क में घुसकर डाटा सॉफ्टवेयर से छेड़छाड़ करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है। तो इसको हम हैकिंग कहते हैं। क्या कहा जाता है इसको? हैकिंग बोला जाता है ना। किसी नेटवर्क में घुसकर डाटा सॉफ्टवेयर से छेड़छाड़ करने की प्रक्रिया को हैकिंग कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए हमारा सही होता है। अगला चलते हैं क्वेश्चन नाइन पे, किस प्रकार के हैकर को एथिकल हैकर के रूप में जाना जाता है, है ना। तो जो वाइट हैट हैकर होते हैं, कौन से hat hat hacker? White hat hacker, है ना। इनकी व्याख्या देख लेते हैं कि क्या होते हैं ये वाइट हैट हैकर। इस श्रेणी में आने वाले हैकर जो है अच्छे काम करते हैं, मतलब कि अच्छा काम करते हैं, यानी इन्हीं लोगों की जो सुरक्षा के लिए, मतलब इन्हें जो है लोगों की सुरक्षा के लिए नियुक्त किया जाता है, इन्हें सरकार के द्वारा या किसी भी संस्था के द्वारा रखा जाता है, इसीलिए इन्हें एथिकल हैकर के रूप में भी जाना जाता है। प्राइवेसी बनाने के लिए सरकार द्वारा अच्छे, मतलब कि सरकार की जो है कोई हैक ना कर सके, हैकिंग से बचाने के लिए हैकर को जो रखा जाता है वही एथिकल हैकर के रूप में जाने जाते हैं ना। क्वेश्चन नंबर दस है, लॉगिन नाम और पासवर्ड का सत्यापन क्या कहलाता है? तो लॉगिन नाम और पासवर्ड का जो सत्यापन है वह ऑथेंटिकेशन कहलाता है। क्या कहलाता है? ऑथेंटिकेशन कहलाता है। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा मालवेयर है, है ना। तो वॉर्म, ट्रोजन हॉर्स, स्पाईवेयर, ये सभी जो है मालवेयर की श्रेणी में आते हैं। जो है ये सभी जो है क्या है, उपरोक्त सभी मालवेयर। ऑप्शन नंबर डी हमारा सही होता है। मालवेयर क्या होता है? यह एक द्वेषपूर्ण सॉफ्टवेयर या वायरस है जो कंप्यूटर सिस्टम में घुसकर प्रोग्राम से छेड़छाड़ करता है। ये सभी वायरस जो है वॉर्म, ट्रोजन हॉर्स, स्पाईवेयर आदि मालवेयर के उदाहरण हैं। यहाँ पे चलते हैं क्वेश्चन नंबर बारह में, किसी कंप्यूटर में जाकर अपनी कॉपी खुद बनाकर तेजी से फैलने वाला वायरस कौन है? तो ऐसे वायरस को हम वॉर्म कहते हैं। क्या कहते हैं? वॉर्म कहते हैं। ऐसे वायरस को क्या कहा जाता है? वॉर्म कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाता है। इसकी व्याख्या देखते हैं। वॉर्म क्या एक प्रकार का कंप्यूटर वायरस है। वॉर्म वायरस किसी प्रोग्राम से जुड़े बिना नेटवर्क की सुरक्षा खामियों का उपयोग कर फैलता है। यह डाटा या फाइल में किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं करता है। अपनी कॉपी खुद बनाकर तेजी से फैलता है तथा मेमोरी को भर देता है। अतः कंप्यूटर की गति जो धीमी हो जाती है और मेमोरी जो है क्रैश भी होने की संभावना होती है। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाता है ए, वॉर्म। अगला चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह में, प्रॉक्सी सर्वर का उपयोग निम्नलिखित में से किस उद्देश्य के लिए किया जाता है? तो प्रॉक्सी सर्वर का जो उपयोग होता है अवांछित वेब पेज या वेबसाइट को प्रतिबंधित करने के लिए, मालवेयर तथा वायरस पर नियंत्रण रखना, मुख्य सर्वर की गोपनीयता, इन सभी के लिए जो है प्रॉक्सी सर्वर का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाता है। अगला चलते हैं क्वेश्चन नंबर 14, निम्नलिखित में से कौन सा एक एंटीवायरस सॉफ्टवेयर नहीं है? तो यहाँ पे कुछ नाम दिए हैं जिसमें से एक है वायरस है, बाकी सभी एंटीवायरस जो अबीरा, लावा सॉफ्ट और फायरवॉल, ये सभी जो है एंटीवायरस है, जबकि बोजा जो है यह एक प्रकार का वायरस है। ये विंडोज़ है 95 जैसी विश्व प्रसिद्ध सिस्टम के खिलाफ यह पहला और एकमात्र वायरस था, है ना, जिसे ब्रिटिश अनुसंधानकर्ताओं द्वारा खोजा गया था। यह वायरस जो है विंडोज़ 3.1 को प्रभावित करने में सक्षम था, यानी बहुत ही मामूली वायरस ये नहीं था। अगला चलते हैं क्वेश्चन नंबर 15 में, निम्नलिखित में से कौन सी गवर्नेंस के स्तंभ के रूप में शामिल नहीं है ना? ई गवर्नेंस के स्तंभ के रूप में कौन शामिल नहीं है? तो ई गवर्नेंस के स्तंभ में जो है आता है, सबसे पहले आते हैं लोग, फिर आती है प्रक्रिया, फिर आती है प्रौद्योगिकी और फिर आती है संसाधन। तो इस प्रकार से चार जो है स्तंभ है इसके, यहाँ पे समाज जो है नहीं आता, ऑप्शन नंबर ए हमारा गलत हो जाता है। ठीक है, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 16, इलेक्ट्रॉनिकी विभाग की स्थापना कब की गई? तो इलेक्ट्रॉनिकी विभाग की स्थापना जो है कब की गई? 1970 में की गई। कब की गई है? 1970। ऑप्शन नंबर ए हमारा सही होता है। आगे चलते हैं, निम्नलिखित में से असत्य कथन है। ई सहज पोर्टल, ई सहज पोर्टल क्या है? प्राइवेट कंपनियों की सुरक्षा को मंजूरी देने हेतु एकदम सही है। पेंसिल पोर्टल बाल श्रम पर नियंत्रण हेतु, यह कथन भी सही है। निदान सॉफ्टवेयर बीमारियों की निगरानी हेतु, यह कथन भी सही है। और माई गवर्नमेंट पोर्टल शिक्षकों को जीवन शैली को डिजिटल बनाने के लिए नहीं जी, ये जो शिक्षकों की जीवन शैली को डिजिटल बनाने के लिए किया जाता है वह है दीक्षा पोर्टल। कौन सा है? दीक्षा पोर्टल। तो यहाँ पर हमारा डी ऑप्शन जो है गलत हो जाता है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 18 में, आरोग्य सेतु ऐप में कितनी भाषाओं में जानकारी उपलब्ध होती है? तो यहाँ पे जो है जानकारियाँ उपलब्ध होती हैं, कुल 11 भाषाओं में जानकारी उपलब्ध होती है। क्वेश्चन नंबर 19, एमपी ऑनलाइन पोर्टल की स्थापना कब की गई? तो एमपी ऑनलाइन पोर्टल की स्थापना जो है जुलाई 2006 में की गई। कब की गई? जुलाई 2006 में। यह मध्य प्रदेश सरकार का अधिकृत पोर्टल है। मध्य प्रदेश सरकार की ई गवर्नेंस की एक महत्वपूर्ण जो है पहल कहा जा सकता है इसको। ठीक है, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 20 में, सारथी पोर्टल संबंधित है। तो सारथी पोर्टल संबंधित है दिव्यांग व्यक्तियों के सशक्तिकरण के लिए, है ना, दिव्यांग व्यक्तियों को सशक्तिकरण करने के लिए ये सारथी ऐप बनाया गया है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 21 में। क्वेश्चन नंबर 21 है, मध्य प्रदेश शिक्षा पोर्टल के अंतर्गत कितने विभागों को सम्मिलित किया गया है? तो मध्य प्रदेश शिक्षा पोर्टल के अंतर्गत जो है 9 विभागों को सम्मिलित किया गया है। कितने विभागों को? 9 विभागों को सम्मिलित किया गया है। इसमें 9 विभागों द्वारा संचालित 30 छात्रवृत्ति तथा शिक्षित सम, शिक्षा संबंधी अन्य योजनाओं का एक पटल से सरलीकरण और पारदर्शी रूप से प्रभावी क्रियान्वयन किया जाता है। तो हमारा ऑप्शन नंबर बी सही होता है, 9 विभाग। क्वेश्चन नंबर 22 है, निम्नलिखित में से असत्य कथन है। तो असत्य कथन बताना है यहाँ पे।
ई पाठशाला एनसीईआरटी किताबों के लिए एकदम सही बात है। बोलो ऐप अमरनाथ यात्रियों की सुरक्षा हेतु, यह कथन भी सही है। My speed app internet data की स्पीड जांचने हेतु, और सी विलेज जो है रेलवे से संबंधित, जी नहीं, रेलवे से संबंधित ऐप जो है ये हमारा कौन सा है? सारथी। कौन सा ऐप है? सारथी। जबकि सी विलेज जो है ये चुनाव आयोग का ऐप है एक। तो हमारा ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी सही हो जाता है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस में। रीयूनाइटेड ऐप का संबंध किससे है? तो रीयूनाइटेड ऐप का जो संबंध है वह है लापता बच्चों का पता लगाने से, है ना। लापता बच्चों का पता लगाने से रीयूनाइटेड ऐप का संबंध है। ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाता है। खजाना कार्यक्रम का संबंध किस राज्य से है? तो खजाना कार्यक्रम का जो संबंध है वह कर्नाटक राज्य से है। किस राज्य से है? कर्नाटक राज्य से है। कर्नाटक सरकार ने वित्त के कुशल प्रबंधन के लिए खजाना कार्यक्रम लागू किया था। बी ऑप्शन हमारा सही हो जाता है। क्वेश्चन नंबर फाइव, इलेक्ट्रॉनिक सेवा प्रदान विधेयक 2011 के अंतर्गत सेवा प्रदान न करने वाले अधिकारी पर कितनी अर्थदंड अधिरोपित करने का प्रावधान है? तो यहाँ पे बीस हज़ार रुपये की राशि का प्रावधान है। कितनी राशि का? बीस हज़ार राशि अध्यारोपित करने का प्रावधान दिया गया है। तो इस प्रकार से हमारे आज के 25 क्वेश्चंस का डिस्कशन यहीं पे समाप्त होता है। आपने क्वेश्चंस लगाए होंगे और जो भी डाउट हुए होंगे आपको, तो डिस्कस के माध्यम से हम कोशिश करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा आपको फैक्ट 25 क्वेश्चन में हो सकें तो 75 या 100 फैक्ट हम आपको बताएं, तीन गुना या चार गुना फैक्ट आपको बताएं, ताकि आपकी तैयारी में जो है हमारी तरफ से एक सहयोग मिल सके। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।